तो अब कुरुक्षेत्र में हम आज बात करने जा रहे हैं गुजरात के एक अलग बड़े ही निराले सियासी ड्रामे की। चुनाव से पहले गुजरात में जबरदस्त पॉलिटिकल ड्रामा चल रहा है। कभी कांग्रेस और बीजेपी अपने ऊपर आरोप लगाया करते थे, अब एक तीसरी पार्टी की एंट्री हुई है, वो है आम आदमी पार्टी। और आम आदमी पार्टी आरोप लगा रही है कि गुजरात में हो गया है किडनैपिंग कांड। इस पर अरविंद केजरीवाल भी बोल रहे हैं, मनीष सिसोदिया भी बोल रहे हैं। और आज ये खबर उड़ी कि आम आदमी पार्टी ने गुजरात में अपने सारे प्रत्याशियों को किसी अज्ञात जगह पर शिफ्ट कर दिया है, क्योंकि उसे बीजेपी से खतरा है कि कहीं ऐसा ना हो कि भारतीय जनता पार्टी के दबाव में केजरीवाल के उम्मीदवार अपना नॉमिनेशन वापस ले लें, क्योंकि आज नॉमिनेशन वापस लेने का आखिरी दिन था। दरअसल यह हवा तब उड़ी जब सूरत ईस्ट से आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी kanchan jariwala की किडनैपिंग की खबर आई और आरोप लगाया गया आम आदमी पार्टी की तरफ से बीजेपी के ऊपर।
ये सिर्फ एक छोटे से बेडरूम से मशरूम की खेती करके महीने का पचास हजार कमा रही हैं। मशरूम खेती सीखनी है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
बड़ा ड्रामा हुआ। बीजेपी पर आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी का अपहरण करने, किडनैप करने के आरोप लगे और केजरीवाल की पार्टी ने यहां तक कहा, मनीष सिसोदिया ने यहां तक कह दिया कि यह कैसा चुनाव हो रहा है गुजरात के अंदर। लेकिन एक ही दिन के बाद kanchan jariwala मीडिया के सामने आए। उन्होंने कहा कि मेरा अपहरण नहीं हुआ था, मैं तो अपनी पार्टी की गुटबाजी की वजह से परेशान हूं, इस वजह से मैंने अपना नामांकन वापस कर दिया। वो अगवा नहीं हुए थे बल्कि अपने एक रिश्तेदार के घर पर ठहरे हुए थे। उन्होंने यह भी कहा कि पार्टी के कार्यकर्ताओं की ओर से उन पर चुनाव में पैसे खर्च करने का बहुत दबाव था, लाखों रुपए की डिमांड हो रही थी और मैं ये सब नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने खुद अपना नामांकन वापस कर दिया। बहरहाल आम आदमी पार्टी इसे प्रेशर पॉलिटिक्स बता रही है, बता रही है भारतीय जनता पार्टी ने गन पॉइंट पर किडनैप कर लिया उनके प्रत्याशी को, उसे मजबूर किया कि वो चुनाव ना लड़े। किडनैपिंग कांड की सच्चाई जो भी थी वो जरीवाला ने खुद जाहिर कर दी। कल मनीष सिसोदिया दिल्ली में इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर धरने पर बैठ गए थे और उन्होंने आरोप लगाया था बंदूक की नोक पर kanchan jariwala को अगवा किया गया। अब जब कंचन सामने आ गए तो सिसोदिया का यह दावा भी गलत साबित हो रहा है। इस घटना के बाद भारतीय जनता पार्टी जाहिर है हमलावर है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि अरविंद केजरीवाल झूठ बोलने का रिकॉर्ड बना रहे हैं।
कुछ हफ्ते पहले भी इन्होंने ऐसा ही हल्ला दिल्ली भर में मचाया था कि इनके विधायक चले गए, उठा लिए गए, लेकिन कुछ देर के बाद कहीं घूमते मिले, कहीं पिक्चर देखते मिले, कहीं खाना खाते मिले, कहीं कुल्फी खाते मिले हैं। मुझे लगता है इस पे देखना चाहिए क्या है और इन ये लोग कितना सच बोलते हैं और कितना झूठ बोलते हैं, इसका भी एक बार आंकलन कर लेना चाहिए, क्योंकि जब से राजनीति में केजरीवाल जी और आम आदमी पार्टी आई है तब से झूठ का नए आयाम स्थापित किए हैं।
तो सवाल ये उठ रहा है कि क्या अरविंद केजरीवाल ने जो किडनैपिंग कांड बताया वो झूठ था, चुनाव जीतने का एक हथकंडा था? अरविंद केजरीवाल ने क्यों कहा कि उनके प्रत्याशियों को भारतीय जनता पार्टी से खतरा है? हमारे साथ तमाम मेहमान जुड़ रहे हैं आज की चर्चा में और गुजरात के सारे सियासी पक्षों के सारे पहलुओं को रखने की कोशिश आपके सामने इस डिबेट में हम करेंगे। प्रेम शुक्ला जी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता जुड़ रहे हैं हमारे साथ। प्रेम जी स्वागत है आपका। सुरेंद्र सिंह राजपूत जी कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता, सुरेंद्र जी स्वागत है आपका भी। अजय आलोक साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं, पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं। अजय जी स्वागत है आपका। पीयूष जोशी जी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आप भी पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, पीयूष जी का स्वागत है। और दानिश कुरैशी साहब एआईएमआईएम के प्रवक्ता हैं, दानिश जी आपका भी बहुत स्वागत है। मैं शुरुआत प्रेम शुक्ला जी से करना चाहता हूं क्योंकि आरोप आपकी पार्टी पर लगा था, आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी को अगवा करने का आरोप। अब आज भले ही kanchan jariwala कह रहे हैं कि मैं अपनी पार्टी की वजह से ही चुनाव में नहीं उतरना चाहता, लेकिन अभी भी अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया सब यही कह रहे हैं कि भाई डरा धमका दिया आपने, बंदूक की नोक पर उठा लिया था उनको, अब बेचारे डर के मारे अब चुनाव नहीं लड़ना चाहते।
देखिए सौरभ जी, कोई झूठ बोलने के मामले में किस स्तर तक गिर सकता है, इसका यह जीवंत तो उदाहरण है। और केजरीवाल जी कोई पहली बार तो झूठ बोल नहीं रहे हैं। आपको तो ध्यान ही होगा कि झूठ बोलकर वो आरोप लगाकर और बाद में अदालतों में कान पकड़कर माफी मांगने वाले व्यक्ति हैं अरविंद केजरीवाल जी। आदरणीय नितिन गडकरी जी के बारे में उन्होंने अनाप शनाप आरोप लगाए और अदालत में उन्होंने माफी मांगी। स्वर्गीय अरुण जेटली जी से उन्होंने के बारे में उन्होंने इसी तरह के अनाप शनाप बयान दिए और कालांतर में अरुण जेटली जी से माफी मांगी। कांग्रेस के नेता कपिल सिब्बल से भी उन्होंने माफी मांगी। और अब जब इसमें सामने क्या हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, जब स्वयं जो है जिस व्यक्ति को कह रहे थे कि जिसका अपहरण हो गया वो स्वयं कंचन कह रहे हैं कि ये तो मैं मेरी पार्टी की गुटबाजी और मेरी पार्टी के नेताओं ने जिस तरह से मुझसे पैसे मांगे उसके कारण मैं चुनाव से बाहर गया। और मुझे कृपा करके बताइए ना, कंचन जब ये दावा कर रहे हैं तो क्या किसी के दबाव में आपको दिखाई दिए? मीडिया के समक्ष जब वो आए तो क्या उनके सिर पर किसी ने बंदूक लगाई हुई थी? ऐसा किसी प्रकार का दृश्य किसी को भी दिखाई दिया? कोई अदृश्य बंदूक भी किसी को दिखाई दी क्या? तो केजरीवाल जी का चुनाव में किसी तरह सुर्खियों में बने रहना, चूंकि उनको ना तो दिल्ली के चुनाव में उनकी चल रही है, जिस तरह से उनका भ्रष्टाचार सबके सामने आया है, जिस तरह से शराब, शराब कारोबारियों से उन्होंने रिश्वतखोरी की है और जिस रिश्वतखोरी के ट्रैप में फंसे हैं, जिसकी जांच की तलवार उनके सिर पर लटक रही है, उसके कारण श्रीमान केजरीवाल दिल्ली में तो परेशान है ही है और गुजरात में जो बड़े-बड़े दावे करके वो आए थे वो जैसे ही चुनावी प्रक्रिया प्रारंभ हुई तो उनको कहीं पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है।
जी। जी।
ऐसे में हम कैसे जो है वो हेडलाइन मैनेजमेंट कैसे करें? तो हेडलाइन मैनेजमेंट करने के लिए सतत झूठ बोलना, दृढ़तापूर्वक झूठ बोलना, इसी पर आमादा है वो।
देखिए, अब ये हेडलाइन वो बनाना चाहते थे या नहीं चाहते थे, हेडलाइन तो बन गई प्रेम शुक्ला जी। और ये बड़ा सनसनीखेज आरोप है, कोई व्यक्ति कहे कि मेरे प्रत्याशी को अगवा कर लिया है रूलिंग पार्टी ने, 24 घंटे तक उसको बंधक बना के रखा है, बंदूक की नोक पर ले गए हैं, तो ये अपने आप में आरोप बड़े सनसनीखेज है।
जी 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 जी
मैं कांग्रेस पार्टी का पक्ष जानना चाहता हूं।
जी जी।
आप अरविंद केजरीवाल को इनकी ए टीम बी टीम बताते हैं सुरेंद्र राजपूत जी, अरविंद केजरीवाल भाजपा के ऊपर जो आरोप लगा रहे हैं उसमें कोई सत्यता लगती है आपको?
सौरभ भाई, अरविंद केजरीवाल हैबिचुअल झूठे हैं, नंबर एक। नंबर दो, गुजरात से उनको भागने का रास्ता चाहिए और वो भागने का रास्ता ढूंढ रहे हैं, चाहे वो kanchan jariwala के जरिए हो और चाहे वो अपने जो नामांकित विधायक हैं, विधायक पद के प्रत्याशी हैं, उनको एक जगह पर है। भाई विधायक अगर एक जगह पे अज्ञातवास पे चले जाएंगे तो चुनाव कौन लड़ेगा? प्रत्याशी अगर अज्ञातवास पर ले जा रही है आप पार्टी, इसका मतलब आप पार्टी गुजरात का चुनाव छोड़ चुकी है, भाग चुकी है हिमाचल की तरीके से। साफ सी बात एक चीज समझिए। और जिस तरीके से ये बगैर आधारहीन आरोप लगाने का एक जो प्रक्रिया चालू केजरीवाल ने की है, ये भारतीय राजनीति में 2011 के बाद की ये है। इससे पहले बगैर आरोप पुष्ट हुए आदमी आरोप नहीं लगाता था। तो ये भारतीय जनता पार्टी के लाए हुए प्रत्याशी थे। भारतीय जनता पार्टी ने देखा कि इनको अब भाई कोई फायदा नहीं है, तो अब वो एएमआईएम को अंदर ले आए हैं और भारतीय जनता पार्टी ने आप पार्टी को दिल्ली भेज दिया है।
अच्छा।
ये बहुत स्पष्ट है। इन तीनों लोगों की मिलीजुली कबड्डी है, सिर्फ कांग्रेस से डरकर।
अच्छा, मतलब आम आदमी पार्टी को भाजपा लाई थी, इन्हें लगा कि भाई ये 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 कार्ड हमारा नहीं चलेगा तो दूसरे दूसरे वाले पर दाव लगाओ, तो फिर अब ये ओवैसी जी के प्रत्याशियों पर दाव लगा रहे हैं।
कांग्रेस चूंकि वहां जनता में काम कर रही है, जनमित्रों के जरिए काम कर रही है। जी बिल्कुल।
अच्छा।
अब ये ओवैसी जी के प्रत्याशियों पर, जब ओवैसी जी के प्रत्याशी भी नहीं चलेंगे ना सौरभ भाई, तब तक चुनाव आ चुका होगा। मैं तो अरविंद केजरीवाल से एक ही बात पूछना चाहता हूं कि अपने प्रत्याशियों को अज्ञातवास में ले जाकर के चुनाव कैसे लड़ोगे? ये कौन सी आपकी आ, मतलब ये कौन सा आप नया नाटक कर रहे हो, ये कौन सा नया झूठ बोल रहे हो और किनको आप बेवकूफ बना रहे हो? बड़ी बड़ी बातें करने वाले लोग, दिल्ली को नशेड़ी बनाने वाले लोग, क्या मीडिया को भी नशेड़ी बनाएंगे?
अच्छा, ठीक है,
एक पे एक बोतल फ्री, एक पे एक एड फ्री। आप किस तरीके की राजनीति करना चाहते हैं? आपने कभी पूरी दुनिया में देखा है कि शिक्षा का मंत्री भी एक और दारू का मंत्री भी एक? जो शिक्षा बेच रहा है वही दारू बेच रहा है।
चलिए ठीक है सुरेंद्र जी, चले ठीक है, ठीक है। आपने आपने कहा अरविंद केजरीवाल हैबिचुअल झूठ बोलने वाले आदमी हैं, उनकी बात पे यकीन नहीं किया जा सकता, और बीजेपी केजरीवाल सब एक ही हैं, जिनमें कोई फर्क नहीं है।
गुजरात को भी नशेड़ी बनाने का इरादा है क्या इनका?
मैं एक पीयूष जी से एक रिएक्शन लेना चाहता हूं। पीयूष जी, आज जो ये खबर आई, खास तौर पर सोशल मीडिया में इसकी बड़ी चर्चा थी कि अरविंद केजरीवाल जो है बड़े इस वक्त इस बात से परेशान हैं कि बीजेपी उनके बाकी उम्मीदवार कहीं ना उड़ा ले या उनको कहीं प्रेशराइज ना कर ले, तो कहीं उनको जहां जहां मुमकिन था उनको इकट्ठा करने की कोशिश की गई। तो क्या वाकई में ऐसा कोई खतरा है अरविंद केजरीवाल के उम्मीदवारों को?
देखिए, यदि ऐसा महसूस नहीं हुआ होता तो इतनी सब कसरत की नहीं जाती। हेडलाइंस के लिए वैसे भी बहुत सारी जगह आम आदमी पार्टी के पास में है काम करने के लिए। ये बात जरूर है कि मीडिया को जरा नेगेटिव हेडलाइंस आम आदमी पार्टी की बनाने में काफी ज्यादा आनंद आता है। खैर, मैं ये कोई पासिंग कमेंट है और कोई बहुत सीरियस बात नहीं है। आप लोग आपका काम कर रहे हैं, अच्छे से कर रहे हैं। मेरा सिर्फ ये मानना है कि गुजरात का चुनाव जो होगा वो मूल मुद्दों पर होगा, वो स्कूली शिक्षा के मुद्दों पर होगा, वो स्वास्थ्य के मुद्दों पर होगा, वो बिजली, पानी, रोजगार, इन मुद्दों पर होगा, जो पेपर लीक के मुद्दों पर होगा।
जी।
आप किसी भी यूनिवर्सिटी में गुजरात की चले जाइए, उनसे बात करिए, वो आपको बताएंगे कि भाई किस तरीके से पेपर लीक हो रहे हैं लगातार, और किस तरीके से ये जो पेपर लीक सारे हुए हैं उन के बाद भी यदि जो युवा है वो किस तरीके से रोजगार के लिए दर दर भटकने के लिए मजबूर है। तो इन मुद्दों पे आम आदमी पार्टी अपना जो पूरा कैंपेन है वो फोकस कर रही है। मेरा सिर्फ इतना सा कहना है, जो आगे की बात यह है कि भाई एक दिन तो वो करीब करीब गायब रहे, एक दिन गायब रहे, उसके बाद अगले दिन आए और अगले दिन किस तरीके से पुलिस के घेरे में आए। हम सब लोग नामांकन की प्रक्रिया से भली भांति परिचित हैं, नामांकन वापसी की प्रक्रिया से भी भली भांति परिचित है। उसके एक दिन पहले कोई गायब हो जाता है और उसके बाद में पुलिस का घेरा उसके पास में ऑटोमेटिक आ जाता है और पुलिस के साथ में कई अज्ञात लोग भी रहते हैं, वो भी उसको घेरे से पूरा आरओ के ऑफिस तक ले जाते हैं। तो भाई ऐसा नामांकन वापसी तो कमी देखने में आता है, भारतीय जनता पार्टी के गुजरात में देखने में आता है और जांच की मांग की है उन्होंने।
पीयूष जी चले ठीक है, ये इस बात की जांच हो, पता चले क्या थी हकीकत, हमें भी पता चलेगा।
एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक बात है सौरभ जी, जांच की मांग की है
लेकिन एक बात एक बात जो समझ में नहीं आती पीयूष जी, एक बार समझ में नहीं आती, एक सौ बयासी में से सूरत ईस्ट के एक ही प्रत्याशी को क्यों कोई भी पार्टी इस, इस, इस बार भाजपा के आरोप लग रहा है, एक ही प्रत्याशी को क्यों दबाव डालकर चुनाव से नामांकन वापस लेना चाहती है बीजेपी?
जी।
भाई ये अगर इतना डर होता तो ये बाकी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में भी करते।
देखिए, मेरा सिर्फ इतना सा कहना है सौरभ जी कि हम सब जानते हैं चुनावी प्रक्रिया में हर तरीके का साम दाम दंड भेद सब चलाया जाता है। प्रेशर हर प्रत्याशी के ऊपर जो भी एक मजबूत परिस्थिति में होता है उसके ऊपर बनाया जाता है। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बस ये बात है कि भाई यदि कोई एक प्रत्याशी 24 घंटे तक यदि गायब हो जाए तो ये बात जरूर प्रश्न उठने के लायक हो जाती है कि भाई प्रत्याशी गया कहाँ आखिर, और कोई जिसकी जानकारी भी नहीं रही।
हम्म।
और रही बात हमारे कांग्रेस के जो प्रवक्ता है राजपूत जी, बहुत अच्छे वक्ता है, अच्छा बोलते हैं, तथ्यात्मक बोलते हैं, पर अभी इनकी बात पे हंसने के अलावा कुछ नहीं किया जा सकता कि आम आदमी पार्टी बी टीम है वो अड़ गई तो अब एमआईएम बी टीम है। अरे भाई अब आप खुद की ए टीम बन जाओ, अपने विधायक संभाल लो, अपने नेता संभाल लो। आपके जो गुजरात के प्रभारी हैं अशोक गहलोत जी, वो तो नरेंद्र मोदी जी की तारीफ कर रहे हैं मंच पे खड़े होके, अडानी जी को भारत निर्माता बोल रहे हैं।
ठीक है,
तो भाई जो जिससे अपनी खुद की पार्टी नहीं संभल रही वो बोल रही फलाना बी टीम है, ढिमाका बी टीम है, तो ये तो मतलब हास्यास्पद है।
देखिए इसलिए तो ये चुनाव इंटरेस्टिंग है कि कौन किस पार्टी के ए टीम है, बी टीम है, सी टीम है, सारे आरोप दो एक एक पार्टी दूसरे पर लगा रही है। मैं जरा बाकी दोनों मेहमानों की भी राय ले लूं जो गुजरात में चल रहा है उस पर। दानिश कुरैशी साहब, आपका भी जिक्र है, आपकी पार्टी का जिक्र है चर्चा के अंदर। अब बात हो रही है साहब, किडनैप हो रहे हैं प्रत्याशी, ये आरोप लगाए जा रहे हैं, दबाव डाला जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। लेकिन आपकी पार्टी के बारे में जो चर्चाएं हो रही हैं गुजरात में वो ये हो रही हैं कि आप ढूंढ ढूंढ कर उन सीटों पर उम्मीदवार उतार रहे हैं जहां पर कांग्रेस पार्टी ने मजबूत कैंडिडेट दिया है, और खास तौर पर अगर मुस्लिम कैंडिडेट दिया है तो वहां तो ओवैसी साहब जरूर अपना मुस्लिम कैंडिडेट उतारेंगे।
देखिए सौरभ, सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि सुरेंद्र राजपूत कांग्रेस के प्रवक्ता जो थे, दरअसल दिक्कत क्या है, ये कांग्रेस का काम है हमेशा गुजरात में बैसाखियां ढूंढना और 26 सालों से ये यही काम करते हैं। तो सबसे बड़ी बात क्या है कि देखिए ओवैसी साहब की जो पार्टी हमारी AIMIM जो है, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, पहली बार असेंबली के चुनाव कंटेस्ट करने जा रही है। अब से पहले 26 साल में भाई कौन रोक रहा था, क्या उखाड़ लिया आपने, आपसे तो कुछ बना नहीं। सवाल ये है कि अब 26 साल के बाद जब हम मैदान में आए हैं तो अब इनके पास अपने मुद्दे नहीं हैं। आप देखिए वो ये बात कर रहे हैं कि ये ए टीम है, बी टीम है, सी टीम है, डी टीम है। सवाल यहाँ पर ये उठ के खड़ा होता है कि 26 साल में अगर आम आदमी पार्टी के आरोपों को अगर सही मान भी लिया जाए, एक minute for sake of argument, एक मिनट के लिए मान लिया जाए, तो आप मुझे बताइए कि विपक्ष में बैठ के कांग्रेस कर क्या रही थी। दूसरे नंबर की बात, आम आदमी पार्टी पहली बार चुनाव नहीं लड़ रही गुजरात में, ये इसका सेकेंड राउंड है चुनाव का, इसके पहले भी 2017 में भी वो कम प्रत्याशियों पर लड़ चुकी है।
ठीक है
तीसरे नंबर की बात मैं आपको बताऊं, AIMIM जो खटक रही है ना सब इन लोगों के आंखों में, उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि वो बात करती है मुसलमानों की, दलितों की, आदिवासियों की, शोषितों की, वंचितों की, पीड़ितों की। इसके अलावा की भी 2-3 पार्टियां और हैं जो मुसलसल कई सालों से चुनाव लड़ रही
जी दानिश जी,
कि हमारा एग्जिस्टेंस जो है ना, हमारा एग्जिस्टेंस कहीं ना कहीं उनको नजर आ रहा है। कहीं ना कहीं जो डिस्क्रिमिनेशन का जो पॉलिटिक्स गुजरात में चल रहा था उसको हमने डेंट करने की कोशिश की है। और याद रखिएगा सौरभ, हम भले ही कम ताकत से, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के सामने आंख से आंख मिला के लड़ने की अगर किसी में ताकत है तो असदुद्दीन ओवैसी की फौज में है, असदुद्दीन ओवैसी की सेना में है, कांग्रेस के बस का नहीं है।
देखिए एक एक बात नहीं और हो रही है, मैं आपको बताऊं। हम लोग तो यहाँ अभी दिल्ली में बैठे देख सुन पढ़ रहे हैं, वहां की जो भी खबरें आती हैं। पहली बार हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ये दावा कर रही है कि हम अपना ही रिकॉर्ड तोड़ेंगे। 127 सीट शायद मोदी जी जीते थे 2002 में, इससे पहले कितने किसी चुनाव में यह दावा नहीं किया था कि हम अपना रिकॉर्ड तोड़ने वाले। इस बार बीजेपी इतनी कॉन्फिडेंट है, 27 साल के बाद चुनाव लड़ रही है कि नहीं इस बार हमारे रिकॉर्ड तोड़ नंबर आएंगे। मैं, मैं, मैं अजय जी के पास जाना चाहता हूं। अजय जी, इसकी वजह आम आदमी पार्टी और असदुद्दीन ओवैसी के उम्मीदवार तो नहीं है जो भाजपा इतने कॉन्फिडेंस में?
सौरभ जी, <clears throat> आपका कार्यक्रम अभी करोड़ों लोग देख रहे होंगे, सब सुन रहे होंगे। लाइन से सब कोई भाजपा की आंख में आंख डाल के लड़ रहे हैं, चाहे वो असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी हो, आम आदमी पार्टी हो, चाहे कांग्रेस की पार्टी हो। ये आंख में आंख भाजपा को किसको दिखाने की कोशिश की जा रही है, किस वर्ग के वोटर को साधने की कोशिश की जा रही है तीनों पार्टी के द्वारा? ये आपका दर्शक समझ रहा है, मुझे बोलने की जरूरत नहीं है। और यहीं पे चुनाव खत्म हो जाता है।
गुजरात के बारे में कोई सोच नहीं रहा है, वर्ग विशेष के बारे में सब सोच रहे हैं। चुनाव यही खत्म हो जाता है। अब भारतीय जनता पार्टी अपना काम कर रही है, इलेक्शन में रेटोरिक्स वगैरह चलते रहेंगे, कभी कोई किडनैप हो जाएगा, कभी किसी को धमकी मिल जाएगी, कभी किसी पे बम फूट जाएगा। ये सब बिहार वहार यूपी में, गुजरात में ही पहले होता था बहुत, अब बंद हो गया है। लेकिन ये सब इलेक्शन के रेटोरिक्स है, ये तो चलेंगे, सारी पार्टियां करती हैं, कोई नया नहीं है। और वो हेडलाइंस भी कैप्चर करेंगी, स्वाभाविक है। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी बात है कि तीनों आपस में लड़ रहे हैं, कोई बीजेपी से लड़ ही नहीं रहा है। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी दावा कर रही है कि सबसे ज्यादा क्लेम लेके आएगी। और सही मायने में मुझ मेरी तरफ से देखें तो मुझे तो लगता है कि सीधे सीधी लड़ाई कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी की है।
हम्म।
और बाकी अपना जो बीच में जो भी दूध या मलाई ले ले, लेकिन सच्चाई ये है कि गुजरात का चुनाव खत्म हो चुका है।
फिर अभी एक कार्यक्रम के अंदर मैं आपको बताऊं, अरविंद केजरीवाल साहब ने यह दावा किया कांग्रेस पार्टी को पांच से भी कम सीट मिलेगी। अब कांग्रेस को पांच से कम सीट दे रहे हैं तो आप समझ सकते हैं खुद को कितनी दे रहे होंगे।
स्वाभाविक है, सबका मकसद यही है, आम आदमी पार्टी का मकसद यही है कि कांग्रेस को रेप्लिकेट कर सके जो उसने पंजाब में किया कांग्रेस की गलतियों के कारण। तो वो सोचती है कि यही फॉर्मूला हम यहाँ गुजरात में भी लगाएंगे। भाई कांग्रेस का नेचुरल वो विकल्प बनना चाहते हैं, तो नेचुरल स्वाभाविक उनको विकल्प बनने के लिए बहुत जरूरी है कि कांग्रेस पार्टी पांच से नीचे जाए ताकि आम आदमी पार्टी में आए। लेकिन ये कैसे होगा? वो एक सेक्शन का वोट जब हंड्रेड परसेंट किसी के पास जाएगा, उसी की कोशिश में वो वैसे भी लगे हुए हैं। कांग्रेस इस बात को समझ रही है बहुत अच्छे तरीके से, लेकिन मेजॉरिटी वर्ग की तरफ कोई नहीं देख रहा है।
देखिए, आप जो खुलकर नहीं कह पा रहे मैं कह देता हूं, आप अगर माइनॉरिटी वोट की बात कर रहे हैं तो माइनॉरिटी वोट बटेगा इस बार, इसी बात से तो भाजपा खुश है। आम आदमी पार्टी भी लेगी माइनॉरिटी वोट, असद ओवैसी भी लेंगे, कांग्रेस को तो जाता ही है। अजय जी, मैं आपके पास आता हूं राजपूत जी, इसके बाद।
मुझे ये नहीं समझ में आता है कि ये पार्टियों की कैसी, ये ये राजनीतिक पार्टियों की कैसी सोच है। क्या सिर्फ माइनॉरिटी वोट से चुनाव जीत जाएंगे कोई? वो भी उस गुजरात में जहां ग्यारह बारह परसेंट है। लेकिन इस तरह खुलेआम बोल बोल के, खुलेआम बोल बोल के माइनॉरिटी माइनॉरिटी माइनॉरिटी, कांग्रेस को एक भी वोट मत देना, बर्बाद हो जाएंगे। अरविंद केजरीवाल जिस तरह से बोल रहे हैं, उन ओवैसी साहब जिस तरह से बोल रहे हैं कि मुसलमानों की कोई बात नहीं करता, अभी इन्होंने ऐड कर दिया दानिश जी ने कि हम दलित वंचितों और आदिवासियों की बात कर रहे हैं। नहीं तो ओवैसी साहब का भाषण उठा के देखिए, वो तो हर लाइन में मुसलमान पे शुरू होकर मुसलमान पे खत्म।
ठीक है,
देख लीजिए आप, देख लीजिए आप, देख लीजिए आप।
तो ये इलेक्शन का नैरेटिव क्या सेट हो रहा है?
ठीक है राजपूत जी, वैसे बता दें दर्शकों के लिए कि कांग्रेस पार्टी सत्ता में भले कब से ना हो, लेकिन अपना एक वोट बेस हमेशा बरकरार रखे। वो पिछले चुनाव में उससे पहले भी लगभग 40 परसेंट के आसपास वोट कांग्रेस पार्टी लेती आई है। इस बार उसी में सेंध लगाने की बार बार बात हो रही है और अरविंद केजरीवाल ही वही करने आए हैं, बीजेपी कहती है, सारे एक्सपर्ट्स कहते हैं और ओवैसी साहब भी। राजपूत जी,
सौरभ भाई कहते हैं ना कि समंदर ये तेरी खामोशी कुछ और कहती है, मगर साहिल पे टूटी कश्तियां कुछ और कहती हैं। और मेरी आंखों ने देखे शहर के यानी गुजरात के कई मंजर, मगर अखबार की सुर्खियां कुछ और कहती हैं। मैं आलोक से बहुत कम सहमत या आज तक नहीं सहमत हुआ कभी, लेकिन आज आलोक की कुछ बातों से मैं सहमत हूं। आपको मैं तीन चीजें बता दूं। पहले तो मैं आप पार्टी की बता दूं, इस पार्टी का फुल फॉर्म ही ऑल एक्टर पार्टी है और इसके जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनको तो दादा साहब फाल्के अवार्ड मिल जाना चाहिए, क्योंकि वो अभिनय के नए नए क्षेत्र तलाशते हैं, वो झूठ बोलने के नए नए क्षेत्र तलाशते हैं, वो रुपया कमाने के नए नए क्षेत्र तलाशते हैं और उसके बाद भाग जाने के नए नए क्षेत्र तलाशते हैं। तो इससे ज्यादा मुझे आम आदमी पार्टी पर नहीं कहना। उनके जो समर्थक बैठे थे पंडित जी यहां पर पीयूष जी, वो अपना बता देंगे आपको कि क्या है क्या नहीं है, कितने स्कूल उन्होंने दिल्ली के, कितने कमरे शीला दीक्षित जी के बनवाए स्कूलों में बनवाए, वो भी बता देंगे। प्रिंसिपल कितने में नहीं है वो भी बता देंगे। एक पे एक दारू फ्री करना चाहते हैं वो लोग, नशेड़ी बनाना चाहते हैं दिल्ली को, वो भी बता देंगे वो। और पंजाब के ड्रग माफिया और शराब माफिया को दिल्ली और गुजरात लाना चाहते हैं, वो भी बता देंगे। दूसरी बात आप आ जाइए, अभी जैसे हमारे एक एआईएमआईएम के साथी कह रहे हैं कि साहब 27 साल से क्या किया। अरे भाई हमने तो चुनाव लड़े, हर 5 साल में चुनाव लड़े, चुनाव हम हार गए, हार गए हम चुनाव, कोई बुरी बात नहीं है, लोकतंत्र में जीत भी आएगी हार भी आएगी। आप मुझे यह बता दो कि हैदराबाद में जो आदमी 7 सीटों पर चुनाव लड़ता हो और गुजरात में आकर उन्हीं 12 या उन्हीं 29 सीटों पर चुनाव लड़ रहा हो जहां पे सिर्फ कांग्रेस के उम्मीदवार हैं, तो हम क्या कहेंगे इस बात को? तीसरी बात, रही बात पढ़ाई की, तो right to information, right to education, right to food, MNREGA, एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान, बैंकों का नेशनलाइजेशन, दुग्ध क्रांति, हरित
जी।
सौरभ सौरभ मैं
क्रांति,
दानिश यादव
जवाब दूंगा।
भाखड़ा नंगल डैम, क्या नाम, बैंकों का राष्ट्रीयकरण, सरकारी सहकारी बैंक और
राज
ठीक है, ठीक ठीक।
नई नई नौकरियां, ये सारी चीजें किसने दी? तो कांग्रेस ने दी।
अभी राजनीतिक आरोप जो आपने लगाया जरा उस पर रहते हैं।
उसके बाद भी कांग्रेस को लगातार पांच साल बाद चुना भी गया।
आपने कहा आपने कहा ओवैसी जी उन्हीं जगहों पर प्रत्याशी उतार रहे हैं जहां आपका कैंडिडेट मजबूत है। जवाब दीजिए दानिश जी।
देखिए, सबसे पहली बात तो सुरेंद्र राजपूत जी जो है ना, वो माइनॉरिटी की तो बात ही ना करें।
जी।
हुआ क्या है कि मनमोहन सिंह जी हमेशा से ये कहते रहे कि इस देश में अल्पसंख्यक समाज का सबसे पहला अधिकार है सरकारी संसाधनों पर, और मिला क्या?
देखो दानिश भाई, यहां पर माइनॉरिटी और मेजोरिटी की बात करके भारतीय
सुनिए, देखिए राजपूत जी बीच में मत बोलिए, अब आप बोलेंगे
अच्छा, मुझे ब्रेक
जनता पार्टी
मैं खामोश
भी लेना है।
को पक्ष मत
सौरभ ऐसे नहीं होगी डिबेट,
राजपूत जी उनकी बात पूरी हो जाने दीजिए प्लीज,
दो। नहीं नहीं, हिंदू मुसलमान नहीं करने दूंगा,
सौरभ ऐसे नहीं होगी डिबेट, नहीं नहीं सौरभ ऐसे डिबेट नहीं होगी।
बात पूरी हो जाने दीजिए। अरे भाई वो
हिंदू मुसलमान
देखिए वो बोल रहे
डॉक्टर मनमोहन सिंह को कोट
नहीं करने
थे, मैं
कर रहे हैं,
दूंगा बहस को।
खामोश था, अब मेरा टर्न है।
राजपूत जी डॉक्टर मनमोहन
देखिए सुरेंद्र राजपूत जी,
नहीं नहीं,
सिंह को कोट कर रहे थे,
आप आप बड़े
हिंदू
अभी तो ऐसा कुछ
हैं,
मुसलमान नहीं करने
बोला नहीं इन्होंने।
यानी आपको
दूंगा बहस को।
ना ना रुकिए एक मिनट, ऐसे नहीं बोलने दीजिए उनको, बोलने राजपूत जी बोलने दीजिए।
समझना पड़ेगा। नहीं ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा
कोई फैक्चुअल गलती होगी तो पॉइंट आउट कीजिएगा आप भी, मैं भी करूंगा। बोलिए दानिश जी।
बिल्कुल। तो अब सवाल यह है, उसके बदले मुसलमानों को क्या मिला? तो सच्चर कमेटी का रिपोर्ट। आप ये बात करते हैं कि जहां जहां कांग्रेस का, अरे भाई मुझे आप ये बताइए, उन्नीस लगाने पार्टी आम आदमी पार्टी आई थी, कौन सी पार्टी आई थी? तो बताइए आपने क्यों मुसलमानों को और ईसाइयों को उससे बाहर कर दिया धर्म के आधार पर? दूसरे नंबर की बात, आप मुझे ये बताइए कि पार्लियामेंट से पंचायत तक माइनॉरिटी अल्पसंख्यक मुसलमानों का प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन कितना?
क्या बात कर रहे हैं आप? आपको मालूम है संविधान पढ़े हैं आप?
देखिए बीच में मत बोलिए सुरेंद्र, सौरभ ऐसे नहीं होगी डिबेट, नहीं ऐसे नहीं होगी डिबेट।
नहीं नहीं, संविधान पढ़े हैं आप कि आरक्षण सामाजिक विषय पर था या आर्थिक विषय पर
मैं अपनी बात खत्म
सुरेंद्र
था?
करूं फिर तो बोलेंगे।
जी, आप देख रहे हैं कुरुक्षेत्र, मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। हमने बात की गुजरात में नए अपहरण कांड की, जो कि आरोप जिसका लगाया अरविंद केजरीवाल जी ने, उनकी पार्टी ने बीजेपी के ऊपर। और उसके बाद अब बात हो रही है कि कौन किसका वोट काटने आया है या कौन नया वोट बैंक बनाने के लिए आया है। अजय आलोक जी ने कहा ब्रेक से पहले कि इस वक्त लड़ाई बाकी सारी पार्टियां माइनॉरिटी वोट की लड़ाई लड़ रही हैं, मगर नाम लिया उन्होंने कहा, और इस, इसमें अरविंद केजरीवाल भी हैं, कांग्रेस पार्टी भी है और ओवैसी साहब की पार्टी भी है। जवाब दे रहे थे दानिश कुरैशी और आप कह रहे थे कांग्रेस पार्टी कम से कम माइनॉरिटी की बात ना करे। कंप्लीट कीजिए
तो देखिए मैं वही कह रहा हूं कि इस देश में आजादी के बाद माइनॉरिटी अल्पसंख्यक मुसलमानों का जो हाल है उसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार कोई है तो वो है कांग्रेस। आजादी के पहले सरकारी मुलाजिमत में कितना परसेंट मुसलमान था और आज कितना है? आप मुझे बताइए कि कॉन्स्टिट्यूशन जिसकी जिम्मेदारी देता है सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक समानता की, तो बताइए कहां है सामाजिक, कहां है आर्थिक और कहां थी राजनीतिक समानता? दूसरे नंबर की बात कि आप इंडियन नेशनल कांग्रेस हमेशा से जिसे गरियाती रही है वो आरएसएस किसके शासनकाल में पल पोस के बढ़ी, न सिर्फ आरएसएस बल्कि उसकी भगिनी संस्थाएं किनके शासनकाल में पल पोस के बढ़ी हुई, और इस देश के अंदर में एक अल्पसंख्यक मुसलमानों के एक धार्मिक स्थान को तोड़ने का राजनीतिक आंदोलन चलाया गया जिसके आधार पर सत्ता बनी। तो आपके मौजूदा राज में तो ये होता रहा, ईद के दिन ईदगाहों में गोलियां चलती रही, दंगों में आप देखिए, दंगों में बेहिसाब अल्पसंख्यक मुसलमानों को गोलियां मार दी गई। तो आप किस मुंह से बात करते हैं? हम गुजरात की बात करें तो देखिए गुजरात में अभी कांग्रेस ने आप पाटीदार समाज को कितना कितना टिकट दिए है बताइए जरा, पूछिए सुरेंद्र जी से। वही हिसाब आप अल्पसंख्यक मुसलमानों को जो है कितने टिकट दिए वो देख लीजिए, उनका परसेंटेज कितना है वो देख लीजिए और उनका परसेंटेज कितना है वो देख लीजिए, दोनों पार्टियों के मिला के।
कुरैशी साहब, लेकिन एक बात का जवाब दीजिए आप भी, आप गुजरात में चुनाव लड़ रहे हैं इस बार, आप तीस एक सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं।
सौरभ सौरभ दो दस सेकंड और
कुरैशी साहब सुनिएगा, मुझे ये बताइए कि भाई चुनाव में जब आदमी जाता है प्रचार करने के लिए तो जिससे लड़ाई हो रही है सामने वाला जो सरकार में उसके उसके बारे में अधिक बोलता है। आपकी तमाम रैलियों में ज्यादातर बात होती है कांग्रेस पार्टी की, और फिर आपने जो नाम दे रखा है अरविंद केजरीवाल को छोटा रिचार्ज, वो क्यों दे रखा है मुझे पता नहीं, फिर आप उनका नाम ले लेते हैं। भाजपा की बजाय आप कोसते हैं कांग्रेस को और, और, और आम आदमी पार्टी को।
देखिए मैं आपको बताऊं सौरभ, उसका रीजन ये है कि सबसे पहले ऑपोजिशन का जो वफादारी के तौर पर उनको जो रोल अदा करना चाहिए 26 सालों से वो नहीं हो रहा है। हर बार असेंबली के सेशन में गुजरात में होता क्या है मैं आपको बताऊं, हर बार असेंबली का सेशन गवर्नमेंट डिक्लेयर कर रही है और उसके बाद सेशन शुरू होता है और उसके बाद बहुत सुनियोजित तरीके से विपक्ष तो पूरे विपक्ष को सस्पेंड कर दिया जाता है, फिर वो झंडे लटका के वेल में आ जाते हैं, मीडिया के सामने आके दो चार बातें करके फिर भारतीय जनता पार्टी की पूरी कैबिनेट के साथ जाके कैंटीन में हलवा पूरी खाते हैं। यही चल रहा है 26 साल से, और इसी को रोकने के लिए मुझे लगता है कि एमआईएम को मैदान में उतरना।
ठीक है, इसको बदलने के लिए आप तो आप कह रहे हैं पहले हम पहले हम ऑपोजिशन को निपटाएंगे, उसके बाद भाजपा की बारी लगाएंगे। हाँ, प्रेम प्रेम शुक्ला जी,
देखिए, हम तो हमारा अधिकार मांग रहे हैं, निपटेगा कौन ये वो देख लें, हम तो हम हमारा हक लेके रहेंगे।
ठीक है, ओके। प्रेम शुक्ला जी,
जी।
भाई आपकी बारी तो बहुत बाद में आ रही है, भले सत्ताईस साल से आप हैं।
जी सौरभ जी,
पहले मुझे लग रहा है कि कांग्रेस भी ये चाहती है कि पहले आम आदमी पार्टी से निपट लें, और ओवैसी साहब भी ये चाहते हैं कि अरविंद केजरीवाल से कांग्रेस से पहले निपट लें, फिर भाजपा से निपटेंगे।
जी देखिए सौरभ जी, इस देश में बहुदलीय लोकतंत्र है और हर दल को जो है निर्वाचन प्रक्रिया में शामिल होने का अधिकार है। और सिर्फ हम गुजरात की ही बात कर लें तो गुजरात में साठ के दशक में कांग्रेस थी, भारतीय जनसंघ था, स्वतंत्र पार्टी थी, संयुक्त सोशलिस्ट सोशलिस्ट पार्टी हुआ करती थी। सत्तर के दशक में कांग्रेस थी, चिमन भाई पटेल की अपनी पार्टी हुआ करती थी और भारतीय जनसंघ था। अस्सी के दशक में भी चिमन भाई पटेल की पार्टी थी, भारतीय जनता पार्टी थी, कांग्रेस थी। नब्बे के दशक में शंकर सिंह वाघेला की पार्टी आई, भारतीय जनता पार्टी थी, कांग्रेस थी। फिर कालांतर में आपको ध्यान ही होगा केशुभाई पटेल जी ने भी पार्टी बनाई थी। अब उसी तरह से जो है अगर कल और दल अगर चुनाव लड़ना चाहते हैं तो उन दलों को चुनाव लड़ने से भारतीय जनता पार्टी कैसे रोक सकती है? ये भारतीय जनता पार्टी का अधिकार क्षेत्र से तो बाहर का है ना कि भारतीय जनता पार्टी कह दे कि आम आदमी पार्टी चुनाव नहीं लड़ सकती, एमआईएम चुनाव नहीं लड़ सकती, समाजवादी पार्टी चुनाव नहीं लड़ सकती, बसपा चुनाव नहीं लड़ सकती। कल कोई कह देगा उत्तर प्रदेश में कांग्रेस चुनाव नहीं लड़ सकती, उसके दो ही सीट है, बिहार में नहीं लड़ सकती, ऐसा संभव है क्या? तो ये बहुदलीय लोकतंत्र है, हर किसी को अपना जो है एजेंडा रखने का अधिकार है। जनता के पास जाएंगे। अभी जो लोग कहते हैं कि एमआईएम के भरोसे हम चुनाव लड़ते हैं, तो आप बताइए ना, गुजरात में एक सौ बयासी सीटें हैं, एमआईएम कितने प्रत्याशियों को उतार रही है? सत्रह अठारह प्रत्याशी कुछ है इनके उतरने वाले। तो सिर्फ अठारह सीटें अगर मान लीजिए भाजपा जीत जाएगी तो उससे भारतीय जनता पार्टी सरकार बना लेगी क्या? भाई भारतीय जनता पार्टी को जनादेश जो है एक सौ बयासी सीटों में से प्राप्त करना है ना। आम आदमी पार्टी की भी दशा आप देख ही रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी जो हमने 27 वर्षों में गुजरात का कायाकल्प किया है उसके आधार पर हम जनता के सामने जा रहे हैं।
अच्छा चलें, तो प्रेम शुक्ला जी एक बात का आप भी आप भी साफ साफ बता दीजिए, आप ये मानते हैं कि गुजरात में आपकी लड़ाई जो है, गुजरात में आपकी लड़ाई जो है सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस से है?
अगर जनता को लगेगा कि हमने वहां अच्छा काम किया है, हमने सुशासन संस्थापित किया है, विकास का काम किया है, तो हमको निश्चित तौर पर जो है सफलता मिलेगी।
आप मानते हैं गुजरात में आपको ऑपोजिशन कोई है तो सिर्फ कांग्रेस है, आम आदमी पार्टी और ओवैसी को आप नहीं मानते?
देखिए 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 पिछले तीन दशकों से तो कांग्रेस ही हमसे परंपरागत ढंग से लड़ रही है। शंकर सिंह वाघेला की पार्टी आई तो कालांतर में कांग्रेस में उसको विलय करना पड़ा।
केशुभाई पटेल की पार्टी आई, समाप्त हो गई। आम आदमी पार्टी की दशा अभी ही आप देख रहे हैं, मुझे कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। आम आदमी पार्टी की जमीन पर कोई दशा आपको दिखाई दे रही है क्या? और ए I am I am के बारे में आप खुद ही बता रहे हैं कि कितनी सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं, तो एक सौ बयासी सीटों पर तो हमसे कांग्रेस ही लड़ रही है ना, तो हम कैसे इस तथ्य से इंकार कर दिए कांग्रेस से नहीं लड़ रहे हैं?
ठीक है, ठीक, ये पीयूष जी जवाब देंगे इस बात का। कहां है धरातल पर आम आदमी पार्टी? पीयूष जी, हवा आप लोगों ने हर राज्य में बनाई, उत्तराखंड में बनाई, गोवा में बनाई, यूपी में बनाई, अब हिमाचल के बारे में बात कर रहे हैं तो सुरेंद्र राजपूत जी वो कह रहे हैं वहां से भाग ही गए हैं आप।
देखिए, मेरा सिर्फ इतना सा कहना है कि जनता को जहां पे आपकी बात समझ में आती है वो वहां पे आपको चुनती है। जहां पे जनता को लगता है कि नहीं अभी आपको और मजबूती से आने की आवश्यकता है, आप में कुछ कमियां हैं, वहां पे नहीं चुनती है। यही लोकतंत्र का स्वभाव है, यही लोकतंत्र का चरित्र है। और जनादेश के भरोसे ही सारी सरकारें बनती हैं और जनादेश के हिसाब से ही सारी सरकारों को चलना चाहिए। जो बात प्रेम शुक्ला जी ने करी कि भाई बहुदलीय लोकतंत्र है, लोकतंत्र तो जो भारत का संविधान बना था वो तो इस हिसाब से बना था कि निर्दलीय होगा और जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट है वो जाके देश चलाएंगे, और जिसको इन्होंने नाम दे दिया कांग्रेस मुक्त, वो कांग्रेस मुक्त नहीं दल मुक्त संकल्पना थी, और जिसी की वजह से आपका जो बैलेट पेपर है उसके ऊपर सिर्फ चुनाव चिन्ह होते हैं। पर वो तो बातें हम करते नहीं है आजकल, आजकल तो विप्स की बातें होती हैं। तो अब जब बातें इस प्रकार की हो रही हैं तो आम आदमी पार्टी के बनने की जरूरत क्यों पड़ी, ये बात हमें देखना पड़ेगा ना। यदि आप लोग अच्छे से काम कर रहे होते, यदि सरकारी स्कूलों में उसी प्रकार की उच्च गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल रही होती जितनी प्राइवेट स्कूलों में मिल रही है, यदि वैसा इलाज सरकारी अस्पतालों में होता हो रहा होता तो आम आदमी पार्टी के गठन की जरूरत नहीं पड़ती। आम आदमी पार्टी के गठन की जरूरत इसलिए पड़ी कि प्राइवेट प्लेयर्स और ये जो पॉलिटिकल कॉर्पोरेट नेक्सस जो बन चुका था उसने इस देश के सिस्टम को इतना ज्यादा खराब कर दिया था कि एक देश का आम आदमी उठ के आया और उसने बोला कि भाई अब आपको, और चैलेंज दिया गया था कांग्रेस की तरफ से कि दल बनाइए और लड़िए, तो चैलेंज स्वीकार किया है, दल बनाया है और लड़ रहे हैं। हमारी जो बात है वो जनता के बीच में ले जा रहे हैं।
नहीं, आप, आप लेकिन आपको लगता है बड़ा, आप मुझे बताइए क्या आम आदमी पार्टी की अभी वही छवि बरकरार है जो आज से दस साल पहले थी जब वो पार्टी बनाई गई थी?
देखिए
आज पंजाब में, Delhi में जो आपने जो आपने कार्टेल की बात की, माफिया की बात की, जो जो शराब माफिया, सिंडिकेट, वो सब बातें हो रही हैं, आरोप लग रहे हैं, मंत्री जेल में है, वो सब नहीं देख रही है गुजरात की जनता?
देखिए ये जो बिल्कुल देख रही है गुजरात की जनता, और गुजरात की जनता इसके पीछे का सच भी देख रही है और ये नैरेटिव भी देख रही है कि भाई जहां पे आपका अभी तक कॉर्पस डिसाइड नहीं कर पाए, कितने का घोटाला हुआ वो डिसाइड नहीं कर पाई है, ईडी सीबीआई सब मिलके और भारतीय जनता पार्टी मिलके, और किस प्रकार के आरोप लगाए जा रहे हैं, किस प्रकार से पांच महीने से चार महीने से मंत्री को जेल में बंद करके रखा है पीएमएल एक्ट की आड़ लेके, और कोई डायरेक्ट एविडेंस उसके खिलाफ है नहीं, कोई डायरेक्ट पैसे के लेन देन का कोई प्रूफ है नहीं, दो लोग जेल खड़े कर दिए, बोले इनके रिश्तेदार है। तो इस प्रकार का मजाक भी जनता देख रही है और इसका जवाब मैं नहीं दूंगा, इसका जवाब आने वाले समय में गुजरात की जनता देगी, भारतीय जनता पार्टी को भी देगी और कांग्रेस को भी देगी। कांग्रेस को तो कह रहा हूं हर जगह जवाब मिल ही रहा है, ठीक है, पर रही बात बाकी तो गुजरात की जनता जवाब देगी।
ठीक है, अजय अजय जी से मैं जानना चाहता हूं। अजय जी, आपके अनुभव में देखें, अरविंद केजरीवाल जी के ऊपर यह आरोप लगता है कि वो हर चुनाव में जाकर के बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, अपना सीएम कैंडिडेट देते हैं कि हम चुनाव जीत रहे हैं, कांग्रेस खत्म, बीजेपी खत्म। ये ये गोवा में नहीं चला, ये यूपी में नहीं चला, ठीक बात है, उत्तराखंड में भी नहीं चला, लेकिन पंजाब में चला और ऐसा चला कि सब लोग हैरान हैं वो निर्णय, वो जनता का निर्णय देख करके। तो आज अगर वो गुजरात में भी कोई बड़ी बात कह रहे हैं तो उसको सिरे से नकारा तो नहीं जा सकता, या आपको लगता है कुछ नहीं है, सिर्फ हवाबाजी है?
देखिए, कांग्रेस की अति कमजोरी 2013-14 में अन्ना आंदोलन को बिल्कुल हैंडल नहीं कर पाए और अन्ना जी की लोकप्रियता को गन्ना की तरह चूस लिया अरविंद केजरीवाल जी ने। कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाने की बात नहीं होती थी 13-14 में जब आंदोलन शुरू हुआ था, लेकिन अचानक 13 में 12 में जब आंदोलन शुरू हुआ था तो कभी राजनीतिक दल की बात नहीं होती थी। 13 में अचानक जब चुनाव होने वाले थे तब इन्होंने 4 महीने पहले अन्ना जी की मर्जी के विरुद्ध एक सिस्टम, एक मौजूदा वक्त का फायदा उठाते हुए पार्टी बनाई। 25, 26, 35 के लगभग सीटें आई, कांग्रेस से समर्थन लेके सरकार बना ली। तो अपॉर्चुनिज्म, राजनीतिक दल और अपॉर्चुनिज्म, ये दोनों बड़े एक साथ चलते हैं, पैरेलल, दोनों अलग नहीं होते हैं। तो अरविंद केजरीवाल जी ने बिल्कुल समय का फायदा उठाते हुए अपनी पार्टी को बनाया, मजबूत किया। दिल्ली की जनता को एक विकल्प मिला कांग्रेस और बीजेपी के अलावा। कांग्रेस खंडित हो चुकी थी, कांग्रेस ने अपना वोट ट्रांसफर किया 2014 के चुनाव में, दूसरी बार जब चुनाव हुए थे, ये सबको ही को पता है। उसका खामियाजा कांग्रेस आज तक भुगत रही है कि खाता नहीं खुलता विधानसभा में, और बीजेपी अपनी जगह पे खड़ी है, लड़ रही है, लड़ते रहेगी। अब धीरे धीरे एक्सपोज हो रहा है। अब सही बात है, आज भी देखिए सत्येंद्र जैन की बेल कोर्ट ने आज रिजेक्ट कर दी फिर से। अगर मेरिट नहीं होगा तो बेल क्यों रिजेक्ट होगा? बेल तो हम देखते हैं यहाँ पे बड़े से बड़े क्रिमिनल अपराधी सबको मिल जाता है अगर कोई एविडेंस नहीं हो। तो ये न्यायालय का मामला है, परसेप्शन इसी से बनता है, राजनीति कुछ नहीं, अवधारणा है। और परसेप्शन बनते जा रहा है कि भाई कोर्ट क्यों बेल रिजेक्ट कर रही है, अगर किसी ने फंसाया तो कोर्ट को बेल दे देना चाहिए। और आने वाले समय में जितनी पॉलिसीज फ्लिप फ्लॉप हुई हैं, प्रोहिबिशन पॉलिसी बनाई फिर वापस ले ली, फिर पंजाब में लागू करने गए श्रम पॉलिसी, उसको कोर्ट ने रोक दिया, एक के बाद एक परसेप्शन चेंज होता है।
जी।
तो नैरेटिव और परसेप्शन राजनीति में यही चीज आपके साथ चिपक जाती है जिससे निकलना बहुत मुश्किल होता है।
तो ये गुजरात में भी आम आदमी पार्टी ने 2017 में चुनाव लड़ा था, दूसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं इस बार, और उस बार उनको 0.1% वोट मिला था, 30 सीटों पर चुनाव लड़े थे। इस बार सारी सीटों पर वो चुनाव लड़ रहे हैं। सुरेंद्र राजपूत जी, मैं कुछ डेटा की बात करता हूं, आपके पास भी होगा, आप चुनाव को स्टडी कर रहे हैं। सत्तावन सीटें ऐसी बताई जाती हैं जहां पर हार जीत का मार्जिन आपके और भाजपा के बीच में 5% वोट से कम था। उसमें 30 से ज्यादा सीटें ऐसी हैं जहां पर 1000 से कम, 5000 से कम वोट पर फैसला हुआ था। ऐसी सीटों पर अरविंद केजरीवाल जब उतारेंगे अपना उम्मीदवार और ओवैसी साहब भी उतारेंगे अपना उम्मीदवार, तो किसको होगा सबसे ज्यादा नुकसान?
देखिए, इस बार गुजरात का चुनाव जो है ना सौरभ भाई, बिल्कुल डिफरेंट प्रोस्पेक्टिव पर है। जनता लड़ रही है चुनाव, ना कांग्रेस लड़ रही है। भाजपा के खिलाफ हम तो जनता का चुनाव देख रहे हैं। और जो मोरबी के हत्यारों को सीएम कैंडिडेट बनाने की जो भारतीय जनता पार्टी ने चाल चली है, गलती करी है या कैसे भी हो, यहां पर ललित नारायण मिश्रा बिहार के ही थे, आपके सामने रेल मंत्री थे या माधव राव जी, वो ट्रेन तो नहीं चला रहे थे, ट्रेन तो ड्राइवर ही चला रहा था, एक्सीडेंट हुआ, इन लोगों से इस्तीफा लिया गया। 136 लोगों की मृत्यु हुई है, अकाल मृत्यु हुई है मोरबी में, और उसके जो नैतिक रूप से हत्या के जिम्मेवार हैं भूपेंद्र पटेल, उनको दोबारा से मुख्यमंत्री पद ये लोग दे रहे हैं। चुनाव में बात उसकी जरूर आएगी, बात जरूर आएगी। पिछले पांच सालों में सिर्फ संविदा पर आ, सरकारी कर्मचारी रखे गए जिनको हम परमानेंट करेंगे।
जी।
सवाल आएगा पुरानी पेंशन स्कीम पर, तो मैं आपको जिम्मेवारी से बताता हूं, किसान की आय दूनी हुई क्या? जवाब आएगा नहीं हुई। नौजवान को रोजगार मिला क्या? जवाब आएगा नहीं। अर्थव्यवस्था की स्थिति यह हुई कि एक डॉलर के सामने तिरासी रुपए पे भारतीय अर्थव्यवस्था खड़ी है।
जी।
चीन का आयात दस गुना से ज्यादा बढ़ गया है। सारी चीजों पर गुजरात का जब चुनाव आएगा तो निश्चित तौर पर जनता मुद्दों को चुनेगी, हिंदू मुसलमान को नहीं चुनेगी।
देखिए मैंने तो मैंने तो अमित शाह जी का कल का बयान देखा, समय कम है, जरा उत्तर दीजिएगा इसके बाद प्रेम शुक्ला जी आपकी बात का जवाब देंगे।
एक बात, दूसरी बात, ये ऑल एक्टर पार्टी के बारे में ज्यादा बात करने की आवश्यकता नहीं।
आ, कल मुख्यमंत्री जब नामांकन करने जा रहे थे तो रोड शो में गृहमंत्री अमित शाह भी थे और उन्होंने लोगों से यह कहा अपने भाषण में कि इस बार ऐसा जनमत दीजिए आप, और खास तौर पर वो घाटलोडिया सीट जहां से भूपेंद्र पटेल चुनाव लड़ रहे हैं, कि कांग्रेस पार्टी को अगले चुनाव में ढाई महीना तो उम्मीदवार चुनने में लग जाए, उम्मीदवार ही ना मिले इनको।
मुझसे सवाल पूछ रहे हैं सर?
जी हाँ जी हाँ जी हाँ, इस पर रिएक्ट कीजिए, मैं फिर प्रेम जी का कमेंट लेता हूं।
मैं मैं हाँ बिल्कुल सही कहा, अमित शाह ऐसा कह सकते हैं क्योंकि वो जनतंत्र को और लोकतंत्र को मानने वाले लोग नहीं है, लोकतंत्र को रौंदने वाले लोग हैं। वरना आप बताइए कि मोरबी के जो हत्यारे हैं उनके चुनाव में ये जा कैसे सकते हैं?
ठीक है,
उनके चुनाव में जाने की हिम्मत कैसे हो रही है भाजपा की?
नहीं नहीं हिम्मत नहीं, वो तो कह रहे हैं कि ये करंट सीएम भी है और फ्यूचर सीएम भी है।
भाजपा उनको मुख्यमंत्री पद का दावेदार बना कैसे रही है, ये गुजरात की जनता पूछेगी।
वो वो कतई डिफेंसिव नहीं है। उन्होंने कहा भूपेंद्र पटेल हमारे आज के करंट सीएम हैं और आपके भावी सीएम भी हैं, फ्यूचर सीएम भी यही हैं। प्रेम शुक्ला जी लास्ट कमेंट, फिर समय खत्म है।
यही ये सबसे बड़े, सौरभ भाई बहुत अच्छी बात आपने कही, बिल्कुल अच्छी बात कही।
जी ठीक,
यही तो भारतीय जनता पार्टी की बेशर्मी है। और पहली बार आपको पता चलेगा कि भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष पद की कोई हैसियत नहीं है, नरेंद्र मोदी की कोई हैसियत नहीं है, जो अमित शाह ने कह दिया वही सही है।
जवाब देने दीजिए अब जरा। सुरेंद्र जी समय बिल्कुल खत्म हो गया, एक बार इस बात का जवाब दे दें। वो कह, वो कह रहे हैं कि इसी पर घेरेंगे आपको, इसी पर घेरेंगे भूपेंद्र पटेल पर। ओके प्रेम शुक्ला जी
जी बे जी जी।
ये सिर्फ एक छोटे से बेडरूम से मशरूम की खेती करके महीने का पचास हजार कमा रही हैं। मशरूम खेती सीखनी है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
ये बेशर्मी ये होती कि दस हजार सिखों का नरसंहार करने वाले एच के एल भगत को मंत्री बनाने का कुकर्म राजीव गांधी करते हैं। बेशर्मी ये होती है कि एंडरसन को, जो भोपाल में हजारों लोगों की हत्या करता है, उसको श्रीमान राजीव गांधी, चूंकि गांधी परिवार के करीबी को छुड़ा के लाना होता है, विशेष विमान से उसको विदेश भगवा देते हैं। बेशर्मी ये होती है कि आप लगातार जो है हत्यारों को प्रश्रय देने का काम करते हैं।
आज भी आप कमलनाथ जैसे जिसने जो है सिखों को जलवाया था उसको मुख्यमंत्री बना देते हैं। आज भी जगदीश टाइटलर जैसे व्यक्ति को आप दिल्ली की समिति में रखते हैं, तो बेशर्मी जो है कांग्रेस से बड़ा बेशर्म तो कोई हो ही नहीं सकता है।
जी ठीक,
नरोडा
और
ठीक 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 ठीक
नरसंहार की बेटी, नरोडा नरसंहार के जो कल्प्रिट है, जो कन्विक्टेड कन्विक्टेड फेलन है, उसके बेटी को टिकट किसने दिया है?
आपको जो है लाशों पर गिद्ध भोज करने के अलावा क्या है? गुजरात में किस तरह से उनसठ हजार किलोमीटर जो है, 69,000 किलोमीटर सिर्फ जो है लगातार जो है नहरें बनाने का काम किया था।
बातें स्कूलों पे करना नहीं है, अस्पतालों
ठीक है प्रेम जी,
69,000 किलोमीटर जहां
चले
पे करना नहीं है।
गुजरात में पानी नहीं उपलब्ध होता।
ये तो बात आपसे रोज होती रहेगी आपके काम पर, इनके आरोपों पर, लेकिन बहुत शुक्रिया करूंगा, समय इतना ही था। प्रेम शुक्ला जी, सुरेंद्र राजपूत जी, दानिश साहब और पीयूष जी, आलोक जी, आपका, अजय आलोक जी, बहुत धन्यवाद आपका।
INDIATV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें INDIATV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।